जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग अपना CTET Paper 2 के लिए मैथ और साइंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं। हमने अपना मैथ का 20 डेज प्रीवियस ईयर की सीरीज चला रखा है, ठीक है। आज अपना 20 डेज सीरीज़ का ये डे नंबर 6 है। अभी तक हम लोगों ने 5 डेज अपना कंप्लीट कर लिया है। और इसमें इस सीरीज़ में हम लोग क्या करते हैं, अभी हमने कॉन्सेप्ट की क्लासेस तो सारी कर रखी है, ठीक है ना। जिनको नहीं पता है वो लोग चैनल पे जा करके आप लोग प्लेलिस्ट विजिट कीजिए, आपको वहाँ पे दिख जाएगा। लगभग 25 क्लासेस हो चुकी हैं 25 चैप्टर की, ठीक है ना। तो अब हम लोग प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस कर रहे हैं बिल्कुल सीरियल नंबर से एक एक पेपर्स की, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की क्लास को हम लोग अपना आगे बढ़ाते हैं। एक एक क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत मजा आएगा, क्योंकि बहुत सारे कॉन्सेप्ट को मैं बहुत शॉर्ट तरीके से समझाने वाला हूँ, ठीक है ना। तो चलिए आ जाते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अपने पहले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है ना। ये देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 1 है, ठीक है ना। बहुत ध्यान से पढ़िए इसमें क्या कहना चाह रहा है। <clears throat> एक ये रहा, कह रहा है माइनस तीन बटा चार की घात माइनस तीन है, इसको डिवाइड कर रहा है माइनस चार बटा तीन की घात सात से, बराबर में है ये चीज़ें दे रखा है और ये पावर में दे रखा है फाइव एक्स प्लस टू है, तो आपसे एक्स का मान पूछा है, ठीक है ना। तो मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ, केवल हिंदी वाला लगा लेता हूँ ताकि स्पेस मिल जाए, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा ध्यानपूर्वक आपको सॉल्व करना पड़ता है, अदरवाइज गलत होने के चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे भी माइनस है, ये सब कंफ्यूजिंग करने के लिए बस देता है, ठीक है ना। देखो ऐसे क्वेश्चन का हम क्या करेंगे उसको ध्यान से देखते हैं। देखो पहले यहाँ पे माइनस तीन चार पावर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> अगर मैं इसको ऐसा लिख दिया माइनस तीन बटा चार की पावर आपकी कितनी है यहाँ पे, माइनस तीन है। अब यहाँ पे देखिए ये डिवाइड का साइन लगा हुआ है ना, अब जब हम डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई में करते हैं तो ये वाली चीज चेंज हो जाती है, ठीक है ना। तो ये ऊपर से नीचे आ जाएगी, तो इसको हमने यहाँ देखिए डिवाइड था, यहाँ पे हमने कर लिया इनटू मल्टीप्लाई में, तो अब क्या हो जाएगा, ये माइनस चार बटा तीन था, ये देखिए यहाँ पे माइनस चार बटा तीन था, लेकिन जब हमने इसको डिवाइड किया उसको इसमें मल्टीप्लाई में बदला तो ये माइनस तीन बटा चार हो जाएगा। कितना हो जाएगा, माइनस तीन बटा में चार हो जाएगा। इसकी पावर कितनी है, सात है, इक्वल टू में ये देखिए जरा इधर इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पे यहाँ पे देखिए टू की पावर पावर फोर है, तो हमने आपको सिखा रखा था अगर किसी की घात की घात होती है तो वो आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये आपका आ जाएगा माइनस चार बटा तीन की घात कितनी आ जाएगी, दो चौके आठ हो जाएगी, ठीक है ना, इंटू ये तीन बटा चार, इसकी पावर कितनी है फाइव एक्स प्लस टू, ये तो एज it is आ जाएगा। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं होगा, वेरी नाइस। अच्छा अब देखिए इनके देखिए तो ये चीजें माइनस तीन बटा चार यहाँ पे भी है, माइनस तीन बटा चार यहाँ पे भी है। आधार जब समान होता है, जब आधार समान होता है तो घातें आपस में जुड़ जाती हैं ना। तो देखिए सात में जब माइनस तीन जोड़ोगे तो ये चार बचेगा, तो यहाँ से आपका आ जाएगा माइनस तीन बटा चार की घात कितना आ जाएगा, चार, ठीक है ना। यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है, वेरी नाइस। अच्छा अब यहाँ पे ये चार आ गया, जरा ध्यान से देखिए, अगर मैं, मुझे चाहिए ये वाली टर्म केवल निकालना है तो ये वाला टर्म पूरा माइनस चार बटा तीन की घात आठ राइट साइड में क्या है, मल्टीप्लाई में है, ठीक है ना, गुणा में है। इसको जब हम लेफ्ट साइड यहाँ उठा के लाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, भाग में चला जाएगा। गुणा की चीजें जब एक साइड से दूसरी साइड जाती हैं तो क्या हो जाती है, भाग हो जाती हैं। तो ये माइनस चार बटा तीन की घात आठ, ये भाग के साइन में आ गया। राइट साइड में आपका केवल बच गया क्या, तीन बटा चार की घात कितना बच गया, पांच एक्स प्लस दो बच गया, ठीक है ना। यहां तक I hope किसी को कोई डाउट नहीं होगा, वेरी नाइस, ठीक है। अब बताओ मुझे, अब देखो, अब मुझे इसको सॉल्व करना है, जरा ध्यान से देखना। यहाँ पे भाग का साइन है और जब मैं इसको गुणा में बदलूंगा तो ये जो माइनस चार बटा तीन है ये बदल जाएगा तीन बटा चार में, समझ रहे हो ना बात को। माइनस चार बटा तीन जो है बदल जाएगा तीन बटा चार में। तो मैं इसको कर देता हूं माइनस तीन बटा चार की घात आपकी कितनी है, चार, और ये साइन जो भाग का साइन है इसको मैं बदलूंगा किसमें, गुणा में। तो आप गुणा में बदल दीजिए, तो ये अब भी आ गया कितना, माइनस तीन बटा चार की घात कितना हो गया, आठ हो गया, ठीक है, इज इक्वल टू तीन बटा चार की घात कितना है ये, पांच एक्स प्लस दो, ठीक है ना। देखिए थोड़ा सा इतना तो सॉल्व करना ही पड़ेगा इस क्वेश्चन में, और कोई शॉर्ट मेथड इसका नहीं है, नहीं तो मैं अप्लाई जरूर करवा देता, ठीक है ना। अब मुझे ध्यान से देखिए, माइनस तीन बटा चार यहाँ पे भी है, माइनस तीन बटा चार यहाँ पे भी है, घाते समान है, सॉरी आधार समान है इनका, तो घाते क्या हो जाएंगी आपस में जुड़ जाएंगी। तो ये आठ और चार कितना मिलकर के हो जाएगा, बारह। तो मैं अब इसको यहाँ लिख देता हूँ, तो माइनस, चलो रेड पेन से ही लिख देता हूँ, ये देखिए माइनस तीन बटा चार की घात कितना बन गया, आठ और चार मिलके बारह हो गया, बराबर तीन बटे चार, तीन बटा चार की घात कितना हो गया, पांच एक्स प्लस दो, ये हो गया। अच्छा अब जरा ध्यान से एक चीज अगर ऑब्जर्व करोगे, देखिए अगर किसी की घात, चाहे अगर देखो यहाँ माइनस रहे चाहे प्लस रहे, अगर घात ऊपर इवन है तो ये प्लस के बराबर ही होगा। जैसे मैं आपको एक बार समझाता हूँ, जैसे माइनस दो की घात में दो रखूं या दो की घात दो रखूं, आंसर में चार ही आना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इस चीज को ये भी लिख सकते हो, क्या माइनस तीन बटा चार को आप सीधा तीन बटा चार की घात बारह भी लिख सकते हो, बराबर में तीन बटा चार की घात कितना हो जाएगा, पांच एक्स प्लस का टू हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ तक I hope समझ गए होंगे आप लोग। अच्छा अब अगले स्टेप में आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए दोनों के आधार समान है, और जब कभी भी आधार समान होते हैं तो घाटें ऑटोमेटिक समान हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा बारह हो जाएगा ये बराबर हो जाएगा किसके, पाँच एक्स प्लस दो के। तो अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए, दो इधर भेज दीजिएगा तो माइनस हो जाएगा, तो ये दस बराबर पाँच एक्स आ जाएगा। तो जब आप एक्स निकालोगे तो दस बटा पाँच यानी कि कट करके दो आ जाएगा, ठीक है ना। तो देख लीजिए आपका आंसर जो है दो आएगा, जो कि डी ऑप्शन में दे रखा है, आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। देखिए इसमें इतना सॉल्यूशन तो करना ही पड़ेगा, बस आपको ये चीज़ है कि केयरफुली करना पड़ेगा, अदरवाइज यहाँ पे गलती होने के चांसेस काफ़ी हैं। क्यों? क्योंकि हर जगह तीन बटा चार, चार बटा तीन, माइनस, घात में माइनस ये करके कंफ्यूज किया था, ठीक है ना।
चलो बहुत बढ़िया, यहाँ तक अगर आप लोगों को समझ आ गया तो आ जाते हैं अब अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसको मैं आधा छुपा देता हूँ, ये इतना, ये हमें एक तरह से सिंप्लीफाई करना है। जिसको दिख रहा है कुछ ये थोड़ा सा ब्लर लग रहा है, मैं बता देता हूँ। ये देखिए आठ लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये आपका आठ लिखा हुआ है, ये दो सौ अट्ठासी है, ये तेरह बहत्तर है, ये सोलह है, ये क्यूब रूट है, यहाँ पे क्यूब रूट लगा है, ठीक है ना। किसके बराबर होगा ये सॉल्व करना है, यहाँ पे डिवाइड का साइन है, ठीक है ना। तो देखो ऐसे क्वेश्चन को ऐसा मत करना कि इसको अंदर मल्टीप्लाई करके फिर घनमूल निकाल रहे हो, इसका अंदर रूट निकाल रहे हो, तो फंस जाओगे आप। कैसे करोगे उस पर ध्यान देना, बहुत ध्यान से अगर समझोगे तो बहुत कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा आपको इस क्वेश्चन में। देखो यहाँ पे मुझे सोलह दिख रहा है, लेकिन मुझे एक चीज़ का ध्यान है कि यहाँ पे क्यूब रूट है, तो सोलह में देखिए कौन सा परफेक्ट क्यूब क्यूब मिल रहा है। तो सोलह तो परफेक्ट क्यूब होता नहीं है, सोलह से अगर नीचे जाओ परफेक्ट क्यूब तो आठ मिलता है, किसका होता है, दो का। तो मैं सोलह को ना तोड़ लूंगा, क्या करूंगा, सोलह को ब्रेक कर लूंगा आठ के उसमें। तो यहाँ पे देखिए क्या बन जाएगा, सोलह को मैं लिख सकता हूँ आठ गुणा में दो, ठीक है ना, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा एक बात बताओ, अब हम हमें जो है बाहर आठ में से क्यूब रूट निकालेंगे तो दो तो बाहर आ जाएगा। अब ये एक जो दो दिख रहा है इसका अगर देखो ये दो आया है तो इसका हो ना हो चार दूनी आठ, इसका पेयर एक मिलेगा हमें चार से, चार हमें जरूर मिलना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये दो है तो दो बाहर कैसे निकलेगा जब वो आठ बनेगा, ठीक है ना। चलो क्योंकि आपको क्वेश्चन देगा तो परफेक्ट इसको क्यूब रूट निकालने वाला ही देगा। अब मैं क्या करूंगा, इस वाली संख्या को चार से भाग दे दूंगा। तो यहाँ पे देखिए गुणा हमने चार ले लिया, क्यों लिया, ताकि ये आठ बना दे। हमने आठ इसको भी बना लिया, तो ये चार आया कहाँ से, इसके में से आया है। तो यहाँ पे चार से हमने भाग दिया था तो यहाँ बचा कितना आप बताइए। तो जब आप चार से भाग दोगे तो चार तिहाई बारह, एक यहाँ तेरह है, एक बचा सत्रह हो जाएगा, चार चौके सोलह, फिर एक बच्चा बारह हो गया, चार तिहाई बारह, इतना बन गया, ठीक है ना, डिवाइडेड बाई। अब यहाँ पे देखिए क्यूब रूट चाहिए हमें, यहाँ पे आठ गुणा दो सौ अट्ठासी का क्यूब रूट, क्यूब रूट नहीं सॉरी स्क्वायर रूट चाहिए। मुझे बताओ आठ में कौन सा स्क्वायर छुपा हुआ है, तो आप कहोगे कि एक तो चार छुपा है सर, चार दूनी आठ, यहाँ दो हो गया, इतना आ गया। अब देखो यहाँ दो आया है तो दो अपना पेयर कहीं ना कहीं से लेगा, तो वो दो का पेयर इसमें से निकलेगा, तो इंटू टू हमने ले लिया, तो दो से इसमें भाग दो जरा, तो दो एक कम दो, दो चौके आठ, दो चौके आठ, इतना बन गया, ठीक है ना। अब देखो आराम से देखो, यहां से एक बार दो बाहर आएगा, क्यों, क्योंकि आठ है, आठ का क्यूब रूट दो आता है। यहाँ दो चौके आठ, फिर से एक दो बाहर आएगा। तीन सौ तिरालीस अगर आपको याद हो तो ये सात का क्यूब होता है, ये इतना तो याद ही रखे होंगे आप, तो ये सात हो जाएगा बाहर, ठीक है ना। फिर देखिए यहाँ भाग का साइन, चार में से यहाँ पे क्यूब रूट नहीं है, यहाँ पे स्क्वायर रूट है, चार का स्क्वायर रूट दो आ गया। अब यहाँ पे देखिए एक पेयर में से एक दो बाहर निकाल लिया हमने, इंटू एक सौ चौवालीस किसका स्क्वायर रूट होता है, आपको कहोगे कि सर बारह का होता है, ये हमने निकाल लिया, ठीक है ना। बस अब देखिए आप इसको सॉल्व कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे क्या है, डिवाइड का साइन लगा हुआ है, ठीक है ना, तो जो कट रहे हैं उनको काट दो, तो दो से ये दो कट गया, इस वाले दो से ये दो कट गया, आपका बचा कितना, सात बटा बारह बच गया, ये आपका आंसर बन गया। सात बटा बारह कहाँ दे रखा है, सी ऑप्शन में बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो देख करके घबराना नहीं है कि बड़े बड़े नंबर हैं, इनको तोड़ना सीखो, अपना टारगेट सेट रखो, ठीक है ना, कि हमें निकालना क्या है, क्यूब रूट निकालना है या स्क्वायर रूट निकालना है, तो उनको ब्रेक करके उस उस लायक बनाओ, ठीक है ना, समझ गए। चलो वेरी नाइस, दो क्वेश्चन हो गए, आगे बढ़ चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, बस आपको ध्यान देने की थोड़ी ज़रूरत है। इसको भी मैं थोड़ा आधा क्वेश्चन ऊपर कर देता हूँ, इंग्लिश वाला पार्ट, ये स्पेस मिल जाएगा अपने को, ठीक है ना। ये रहा, यहाँ पे आपको कह रहा है यदि इतना बराबर पॉइंट छः है तो नाइन वाई प्लस टू का मान ज्ञात करो, ठीक है ना। इसका मतलब हमसे पहले वाई निकलवा रहा है, ये क्या कर रहा है, वाई निकलवाना चाह रहा है, तो हम निकाल देते हैं वाई, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो क्या करेंगे हम ऐसे सिचुएशन में, ये दो जो है अंदर मल्टीप्लाई करो, इसके साथ भी और इसके साथ भी। ब्रैकेट के बाहर अगर कोई चीज़ होता है तो ब्रैकेट के अंदर हर एक टर्म से मल्टीप्लाई होता है। तो देखिए आपका आ जाएगा दो तिहाई छः वाई माइनस दो चौके आठ। अच्छा देखो मैं जैसे आपको सॉल्व करा रहा हूँ, आप पेपर में ऐसे मत करना कि एकदम पूरा लिख रहे हो, आप माइंड में तुरंत ही क्लिक कर जाना, दो तिहाई छः एक्स आ जाएगा, दो चौके आठ, फटाफट से लिखना है, ठीक है ना, वहाँ पे टाइम नहीं वेस्ट करना आपको। प्लस का छः आ जाएगा डिवाइडेड बाई यहाँ पे देखिए तीन वाई, ठीक है ना, और माइनस चार और माइनस पाँच वाई, ये आ गया बराबर। अच्छा ये देखो दशमलव छः है तो इसको मैं छः बटा दस भी लिख सकता हूँ, तो मैंने छः बटा दस लिख दिया। तो ये देखने में थोड़ा टफ लग रहा है तो इसको काट दो, दो तिहाई छः, दो पचे दस, तो पाँच बटा तीन लिख दिया, ठीक है ना। अब आगे हम क्या कर सकते हैं इसमें, यहाँ पे एक काम करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करा देते हैं, इसका पूरे इसके साथ और इसका पूरे इसके साथ, तो कितना आ जाएगा, पाँच छः के तीस वाई हो जाएगा, थर्टी वाई माइनस पाँच अठे चालीस और पाँच छः के तीस प्लस का ये आ गया प्लस थर्टी। राइट साइड में कितना आ जाएगा, तीन तिया नाइन वाई माइनस तीन चौके बारह और माइनस तीन पचे पंद्रह वाई, ये आ गया। अब वाई वाली टर्म को एक साथ ले लेते हैं, बाकी जो नंबर्स वाले टर्म है एक साथ ले लेंगे, ठीक है ना। तो देखिए पंद्रह वाई में से नौ वाई गया, छह वाई माइनस का छह वाई बचा, उस माइनस के छह वाई को जब इस साइड ले जाओगे तो प्लस का छह वाई हो जाएगा, तो तीस में जब प्लस छह वाई जुड़ जाएगा तो यहाँ पे छत्तीस वाई हो जाएगा। ज़्यादा शॉर्ट तो नहीं हुआ ना, समझ तो गए होगे, इतना तो समझ जाओगे आप लोग, इतनी उम्मीद है, ठीक है ना। ये छत्तीस वाई हो गया, कोई दिक्कत नहीं है।
जरा यहाँ बताओ कितना, माइनस माइनस चालीस और प्लस तीस, यहाँ माइनस दस बन जाएगा, बनेगा ना माइनस दस। अच्छा, जब माइनस दस राइट साइड में जाएगा तो प्लस दस बन जाएगा, राइट साइड में पहले से माइनस बारह है, माइनस बारह और प्लस दस हो गया, तो बचा कितना, माइनस का दो बच गया आपका, कितना बच गया, माइनस का दो बच गया, ठीक है। तो छत्तीस वाई जो है आपका माइनस दो के बराबर हो गया, तो वाई कितने के बराबर हो जाएगा बताओ, माइनस दो बटा छत्तीस, काटोगे तो माइनस का एक बटा अट्ठारह, ये आ गया आपके y की वैल्यू। अब आपसे जो पूछ रहा है वो बता दीजिए, आपसे इतने की वैल्यू पूछा है तो नौ गुणा y की वैल्यू कितनी आई, माइनस एक बटा अट्ठारह, तो माइनस एक बटा अठारह प्लस दो, काट दीजिए इसको, नौ दूनी अट्ठारह आ गया, ठीक है ना। तो दो में से एक बटा दो घटाओगे तो कितना जाता है, दो में से आधा चला जाता है तो डेढ़ बचता है, इसका मतलब वन पॉइंट फाइव बच गया आपका, डेढ़ का मतलब वन पॉइंट फाइव होता है। देख लीजिए कहाँ दे रखा है, ये रहा आपके बी ऑप्शन पे ही, ठीक है ना, तो वन पॉइंट फाइव आपका आंसर आ जाएगा। समझ गए? चलो, I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो रहे हैं। मैं कोशिश करता हूं कि एक भी पॉइंट, चाहे कोई बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ रहा हो चाहे कोई एक्सपर्ट हो, सबको समझ में आए, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ध्यान से, इसमें क्या कह रहा है, यहाँ पे आपसे कह रहा है निम्न में से एक्स स्क्वायर और एक्स के गुणांकों यानी कि कोफिशिएंट, कोफिशिएंट्स का गुणनफल कितना होगा, कोफिशिएंट का मल्टीपल कितना होगा। देखिए इसको करने के लिए बच्चों दो तरीके से किया जाता है। क्या करते हैं, एक तो तरीका आपके पास ये है कि इस ब्रैकेट को इस पूरे ब्रैकेट के साथ पूरा मल्टीप्लाई करके बड़ा सा लिखो, ठीक है ना। लेकिन मैं कैसे करवाऊंगा, तो अगर सब लिखना पड़ेगा तो आपको मेरे से पढ़ने का उतना फायदा नहीं है, तब तो ये तो सारी जगह हो रहा है। आपको क्या करना है, मेरी बात सुनना, आपको चाहिए एक बार में एक का ध्यान लगाओ, आपको चाहिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, पहले ध्यान लगाओ कि एक्स स्क्वायर कब कब मिल सकता है मुझे। तो जैसे मैंने इसको पकड़ा टू एक्स स्क्वायर है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो क्यूब में चला जाएगा हमारा आंसर, क्योंकि एक पावर यहाँ पे ये क्यूब में जाएगा, यहाँ से हमें नहीं मिल पाएगा, काट दो, एक तो मिल, एक एक पॉसिबिलिटी हट गई, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट मिलना ही नहीं है। इसको पकड़ा, अब देखो ये अभी यहाँ है ना, इसको बारी से यहाँ पे मल्टीप्लाई किया तो एक्स स्क्वायर नीचे एक्स है, कट गया, एक केवल एक्स बचा, तो यहाँ से भी हमें नहीं मिलने वाला है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, इग्नोर मारो, ये खत्म हो गया। इसकी बारी आ गई तीन एक्स की, तीन एक्स को जब मैंने यहाँ से मल्टीप्लाई किया, हाँ यहाँ एक्स स्क्वायर बनेगा, माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया तीन एक कम तीन और एक्स से इंटू एक्स एक्स स्क्वायर बन गया, तो तीन एक्स स्क्वायर बन गया। यहाँ पे हमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट एक बार मिल गया, कितना मिल गया, तीन। अब जब मैंने इसका मल्टीप्लाई इसके साथ किया तो एक भी नहीं मिल रहा है, क्योंकि एक्स से एक्स खत्म ही हो जाएगा। अब देखो क्या होगा, ये इसका भी काम हो गया। अब आप नौ बटे एक्स को देखो, नौ बटे एक्स को जब यहाँ मल्टीप्लाई किया तो एक्स से एक्स खत्म हो गया, एक्स स्क्वायर वाली टर्म ही नहीं आई। इसके साथ किया तो भी एक्स स्क्वायर वाली टर्म नहीं आई, माइनस आ गई, एक्स की पावर माइनस टू वाली टर्म आ गई।
तो एक्स स्क्वायर का केवल एक ही टर्म मिलेगा जो मिल, जिसका कोफिशिएंट होगा तीन, ठीक है ना। देखो कुछ लोगों को हो सकता है ये टफ लगा हो, और मैं उनको सलाह देता हूँ जिनको टफ लगा है ना वो आप बारी बारी से मल्टीप्लाई करके बड़ा सा लिख लीजिए, अपने आप एक्स स्क्वायर वाला दिख जाएगा, ठीक है ना। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप लोग का टाइम ना जाए एग्जाम में, इस तरीके से करो। अब अगला स्टेप क्या है, एक्स स्क्वायर का मतलब एक्स का कोफिशिएंट ढूंढना है। देखो एक्स कहाँ कहाँ दिख रहा है आपको, जब आपने इसका मल्टीप्लाई इससे किया तो एक्स नहीं दिखा, छोड़ दो। जब आपने इसका मल्टीप्लाई इससे किया एक्स नहीं दिखा या दिखा, एक्स यहाँ पे दिखेगा, क्यों? देखिए एक्स स्क्वायर में जब सात बटा, देखो यहाँ लिख देता हूँ, दो एक्स स्क्वायर को गुणा किया आपने सात बटा एक्स से, एक बार एक्स कट गया, सात दूनी चौदह, चौदह एक्स मिल गया, तो यहाँ एक्स का कोफिशिएंट चौदह आ गया, तो एक बार हमें चौदह तो मिल गया। अब और देखते हैं क्या कुछ मिल रहा है क्या, आगे ढूंढते हैं। यहाँ इसका काम हो गया, अब तीन से देखते हैं कहीं मिलेगा। यहाँ पे एक्स स्क्वायर बन रहा है, नहीं मिलेगा। इसका जब इससे किया तो कुछ भी नहीं मिलेगा, केवल न्यूमेरिकल टर्म आएगा, यहाँ से नहीं हुआ काम। यहाँ पे आया कोई एक्स वाला टर्म नहीं बनेगा, केवल केवल नाइन बचेगा। इसके साथ किया तो एक्स की पावर माइनस टू बच रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब किसी के साथ नहीं मिल रहा है, तो हमारा काम हो गया। हमारा एक्स का कोफिशिएंट चौदह मिल गया, एक्स स्क्वायर का मिल गया तीन, और हमसे यही पूछा था कि इनका मल्टीपल कितना होगा, तो बताओ चौदह गुणा तीन कितना होता है। चौदह गुणा तीन आपका हो गया कि सर बयालीस होता है, सिंपल सा। ये रहा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए जिस मेथड से मैंने किया है ना, अगर आप ये खुद से अप्लाई करोगे ना, कम से कम चार से पांच सेकंड केवल टाइम लगेगा आपका, आपका आंसर आ जाएगा आपके सामने। लेकिन अगर आप बारी बारी से सबको मल्टीप्लाई करने लग गए तो ये बहुत बड़ी सी इक्वेशन बनेगी और आपका आंसर इतने बड़ा चला जाएगा कि आपको कंफ्यूजन भी काफी क्रिएट होगा, ठीक है ना। तो थोड़ा सा दिमाग का यूज करना, आसानी से आंसर आ जाएगा। चले आगे बढ़े, वेरी नाइस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपने बढ़ते हैं। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, ठीक है ना। इसमें भी अगर आप चाहो तो थोड़ा सा माइंड का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। देखिए बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जिनको अगर हम थोड़ा सा ना अलग तरीके से करना चाहें तो आसान हो जाते हैं करने के लिए। यहाँ पे आपसे कह रहा है कि यदि पाँच पाँच एक्स माइनस तीन वाई इक्वल टू पैंतीस दे रखा है, ठीक है ना, तथा एक्स वाई बराबर दे रखा है माइनस बीस, तो आपसे इतने की वैल्यू पूछ रहा है, कितने की, पच्चीस एक्स वाई सॉरी पच्चीस एक्स बटा वाई प्लस नाइन वाई बटा एक्स। इसको मैं थोड़ा सा अगर और सिंप्लीफाई करूँ तो नीचे का एलसीएम ले लेता हूँ जिसको पूछ रहा है, तो एक्स वाई यहाँ आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा पच्चीस x square plus nine y square, ठीक है ना। कुल मिला के हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, कितनी की, पच्चीस एक्स स्क्वायर की प्लस नाइन वाई स्क्वायर की वैल्यू चाहिए हमें। क्यों? क्योंकि एक्स वाई तो ऑलरेडी पता है कितना होता है, माइनस बीस होता है, ठीक है ना। चलो अब देखते हैं आगे इसका कैसा सॉल्यूशन करा जाता है। आ जाओ, देखिए अब देखिए हमारे पास ये चीज पता है और इससे हमें जाना है पच्चीस x square plus y square nine y square में। तो एक चीज दिख रहा है, अगर मैं इस इक्वेशन को दोनों साइड स्क्वायर कर दूं तो मेरे पास ये चीज निकल करके आ जाएगी, क्योंकि a square plus b square minus two a b होता है, ठीक है ना। तो जब हमने दोनों साइड स्क्वायरिंग किया तो मेरे पास आ जाएगा ए स्क्वायर मतलब पच्चीस x square plus b square मतलब nine y square minus two a b होता है ना, तो माइनस दो गुणा पाँच गुणा तीन एक्स वाई ये आ जाएगा, बराबर हो जाएगा पैंतीस का स्क्वायर। अब मुझे बताओ पैंतीस का स्क्वायर कितना होता है, वैसे तो बारह पच्चीस होता है पर निकलता कैसे है वो मैं बताता हूँ। पाँच का स्क्वायर किया आपने पच्चीस आ गया, तीन का स्क्वायर किया नौ आ गया, पाँच तिहाई पंद्रह दूनी तीस, तीस को यहाँ लिख दो एक जगह छोड़ करके इसे जोड़ लो, पाँच और ये दो नौ तीन बारह, तो बारह पच्चीस इसका आंसर होता है, बारह पच्चीस। आप कहोगे कि सर ये स्क्वायर कैसे करा, तो देखिए ये मैं आप लोगों को नेक्स्ट क्लासेस में बताऊंगा, पहले ये प्रैक्टिस सेट हो जाए तब, ठीक है ना। तो देखिए मैंने पैंतीस का स्क्वायर किया तो ये आ गया। अब मुझे केवल चाहिए इसकी वैल्यू, क्योंकि मुझे यहाँ पे नीड है, तो इतने को सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए पाँच तिहाई पंद्रह, पंद्रह सॉरी पाँच, ये तीन कैसे आया, टू ए बी, पाँच दूनी दस तिहाई तीस, तो यहाँ पे देखिए माइनस तीस हो गया, तो माइनस तीस और एक्स वाई है इंटू एक्स वाई है, तो एक्स वाई की वैल्यू देखिए आपको दे रखा है कितना, माइनस बीस दे रखा है, तो गुणा कर दीजिए माइनस बीस से, ठीक है ना। अच्छा हाँ माइनस बीस से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे बाकी ये वाली टर्म तो यहाँ पे एज it is रहेगी जो हमें चाहिए होगी, ठीक है ना, ये यहीं रहेगी। तो हमारे सामने आ जाएगा पच्चीस x square plus nine y square minus तीन दूनी छः और दो जीरो अलग जाएगा, लेकिन यहाँ माइनस नहीं होगा, माइनस इंटू माइनस ये प्लस बना देगा, ठीक है ना। ये कितने के बराबर हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा बारह पच्चीस के, तो बारह पच्चीस के बराबर हो जाएगा। अब देखो हमें केवल इतने की वैल्यू चाहिए तो 600 इधर माइनस कर दो, तो 1225 में से 600 माइनस चला गया तो 625 बचना चाहिए, क्योंकि 1200 में से 600 चला गया तो 600 बचा, ठीक है ना। तो ये आपका आ जाएगा 625। अगर नहीं समझ में आ रहा तो भैया इसको इधर ला जाकर घटा दीजिए, ठीक है ना। 1225 में से 600 माइनस कीजिए, तो देखो ऐसे सोचो, सोचो 1200 रुपये थे, 1200 रुपये में से 600 चले गए, 600 रुपये बाकी 25 ये थे, 625, ठीक है ना। तो आपका आ गया पच्चीस x square plus nine y square की वैल्यू छः सौ पच्चीस आ गई। लेकिन हमें निकालनी कितने की थी, इतने बटा बीस माइनस बटा एक्स वाई, ठीक है ना। तो बटा कर दीजिए माइनस का बीस, क्यों, क्योंकि एक्स वाई की वैल्यू देखिए माइनस बीस दे रखा है यहाँ पे, ठीक है ना। तो हमने इसको कर दिया बटे में। अब इसको जरा काटिए, पाँच से काटे अगर हम, पाँच चौके बीस और पाँच एक कम पाँच, बारह, पाँच दूनी दस और कितना हो जाएगा, ये दो आ गया, पाँच पच्चे पच्चीस, तो ये आपका आ जाएगा माइनस एक सौ पच्चीस बटा चार। I think यही आंसर होना चाहिए। देखिए कहीं दे रखा है माइनस एक सौ पच्चीस बटा चार, बिल्कुल दे रखा है आपको, ए ऑप्शन पे ही दे रखा है, ठीक है ना।
यही आपका करेक्ट आंसर बन जाता है। ठीक है, समझ में आ गया सबको? Very nice. तो देखिए इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। कई बार क्वेश्चन थोड़े लेंदी होते हैं लेकिन उनको आपको आसान बनाना पड़ता है। चलो ये एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन आ गया। ये थोड़ा सा ब्लर है क्वेश्चन, मुझे दिख रहा है, लेकिन मैं आपको समझा देता हूं कहना क्या चाह रहा है इसमें, ध्यान से पढ़िएगा। कह रहा है कोई दुकानदार एक खिलौने को उसके अंकित मूल्य पर 20% की छूट देकर बेचता है और इससे 25% का लाभ कमा प्राप्त करता है। यदि खिलौना का क्रय मूल्य 160 है तो उसका अंकित मूल्य कितना होगा? देखिए मैंने आप लोगों को ये चीजें पूरा चैप्टर में पढ़ा रखा है, जिसको कंफ्यूजन होगा चैप्टर जाके देख लेगा, ठीक है। लेकिन समझो, देखो आप क्या करते हो, कोई चीज खरीद के लाए तो उसे बोलते हो सीपी, जितने का खरीद के लाए। अब उस पर रेट बढ़ा करके दुकानदार क्या करता है, मार्क कर देता है। जैसे 100 की चीज लाया, लिख देगा कि मैंने 150 का लाया है, तो इसको बोलते हैं मार्क प्राइस। अब इस पे छूट दे देता है, जिस पे बेचता है उसको बोलते हैं सेलिंग प्राइस, ठीक है ना। ये चार्ट आपको याद रखना है, ठीक है ना। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, कोई भी चीज, पहले एक चीज ये ध्यान रखो कि कोई भी चीज अपने आप में 100% होती है, ठीक है ना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसने कहा कि वस्तु का क्रय मूल्य 160 रुपया है, तो सीपी हमारे पास 160 रुपया था, तो इसका मतलब ये 100% की वैल्यू है। मैंने बोला ना कि कोई भी चीज शुरुआत में अपने आप में 100% होती है, तो 100% की वैल्यू 160 रुपया थी, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये कह रहा है कि 20% छूट देता है मार्क प्राइस पे, तो मान लो मार्क प्राइस भी अपने आप में शुरुआत में 100% रहा होगा, इसने 20% छूट दे दिया। जब 20% छूट दिया तो बताओ बेचा किसने, उसने कितने पे, तो उसने मार्क प्राइस के 80% पे ही तो बेचा होगा। अरे मुझे बताओ, अगर आपने कोई चीज 20% छूट दे दिया है तो आपने बेचा कितने का होगा, तो आप कहोगे कि सर 80% पे बेचा होगा, ये हो जाएगा आपका 80%। तो जो हमारा सेलिंग प्राइस है, एसपी है, वो कितना है, मार्क प्राइस का 80% है, ठीक है, कोई बात नहीं है। अच्छा, इस रास्ते को अगर मैं इधर से तय करूं, देखो कह रहा है कि इसे बेचने पर उसे 25% का लाभ होता है। यहां पे देखिए, बेचने पर 25% का लाभ होता है। अब बताओ जब लाभ होता है, लाभ हमेशा कहां पे होता है, लाभ आपका क्रय मूल्य पे होता है, ठीक है ना। तो 25% का लाभ होता है। आपके पास 100% रुपए थे, आपने 100% में खरीदा था, 25 का लाभ हुआ, इसका मतलब आपने बेचा कितने पे, 125% पे बेचा होगा। किसके, सीपी के, सीपी के 125% पे ही तो आपने बेचा होगा। तो इसका मतलब ये हो गया सीपी का 125% जितना है वही एमपी का 80% है। ये दोनों बराबर चीजें कह रही हैं, एक ही ना, एक ही आदमी, एक ही आदमी के दो नाम है तो दोनों आपस में बराबर ही तो हुए। चाहे आप इसको एसपी को ये बोलो कि एमपी का 80%, चाहे आप बोलो सीपी का 125%। तो चलो हम सीपी का 125% निकाल ही देते हैं। तो देखो सीपी आपका कितना है, 160 है, ठीक है ना।
समझ गए? 160 है तो इसको बटा 100 कर दिया, क्यों? क्योंकि एक प्रतिशत निकल गया। अब हमें चाहिए कितना, 125 प्रतिशत, तो गुणा कर दीजिए 125 से, ये आ गया आपका। आप कहोगे कि बिल्कुल आ गया सर। इसको काटिए, एक जीरो से एक जीरो कट गया, पांच से काटा पांच दूनी दस और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस होता है, ये आ गया। दो से इसको काटा आठ बार में, तो आठ गुणा पच्चीस करोगे तो कितना आ जाएगा, पांच अट्ठे चालीस, जीरो कैरी लगा चार, पांच दूनी दस चार चौदह है, कुछ गलत हो रहा है क्या? एक सौ साठ बटा सौ किया गुणा एक सौ पच्चीस हो गया। तो अब हमने पच्चीस से, एक मिनट कुछ मुझे मिस्टेक लग रहा है, रुक जाइए रुक जाइए, यहाँ पे जरा इसको काटिए सही से, ठीक है ना, 125 को, फिर बताते हैं कितना है। एक सेकेंड एक सेकेंड, यहाँ पे आपका आ जाएगा 25, ठीक है ना। अब जरा इसको काटिए, पहले हम चार से काटते हैं, <clears throat> सुनो 25 से काटते हैं, 25 चौका सौ, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, ये पांच बार में गया। अभी चार से काटा, चार चौके सोलह, तो ये चालीस आ गया, तो पांच चौके बीस, तो दो सौ आएगा, ठीक है ना। ये रहा दो सौ रुपये में, मतलब वस्तु जितने की बेची है, कितने की बेची गई है, दो सौ की, एक सौ साठ की खरीदी गई थी, दो सौ की बेची गई है। अब यही चीज कितने है, मार्क प्राइस का अस्सी प्रतिशत है, लेकिन हमसे उसने मार्क प्राइस यानी कि अंकित मूल्य पूछा है, मतलब सौ प्रतिशत पूछा है। तो ये है जो दो सौ आया है, अगर हम इससे दूसरे रास्ते पे चलते हैं मार्क प्राइस वाले पे, तो ये दो सौ बन गया इसका, ठीक है ना। तो अस्सी प्रतिशत की वैल्यू दो सौ है, तो सौ प्रतिशत कितना होगा आप बताओ। तो सौ प्रतिशत अगर आपको निकालना है तो देखिए सौ प्रतिशत है, क्यों? क्योंकि एमपी जो है सौ प्रतिशत है, सौ प्रतिशत निकालना है तो दो सौ बटा अस्सी कर देंगे गुणा सौ प्रतिशत, ये आप सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए एक जीरो से तो एक जीरो ये कट गया, आठ से अगर हम काटे, चार से काटते हैं, चार दूनी आठ, चार पच्चे बीस, ये पांच बार में गया, दो से इसको काटा पचास बार में चला गया, ठीक है ना। तो पचास को पांच से गुणा किया तो ढाई सौ आ जाएगा, तो ये आपका सी ऑप्शन हो गया ढाई सौ, ठीक है ना। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को ऐसे ही किया जाता है, ये मैंने इसलिए डायग्राम से बनाया ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए, अदरवाइज इसमें कुछ खास बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं, ठीक है ना, इसको आप आसानी से भी कर सकते हो। चलो यहाँ तक समझ गए, <clears throat> ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कहना चाह रहा है, बहुत ध्यान से समझिए। ये देखिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, यहाँ से आ, मतलब CTET कई बार क्वेश्चन पूछ चुका है। क्या है क्वेश्चन, रुको थोड़ा सा ऊपर खिसका दूं मैं, ये रहा। देखिए यहाँ पे कह रहा है त्रिभुज एबीसी में कोण ए को अगर एक्स ले लें और कोण बी को है, कोण ए एक्स है तथा कोण बी तथा सी के समद्विभाजक बाइसेक्टर डी पर मिलते हैं, यदि कोण बी डी सी एक सौ आठ है तो एक्स का मान कितना होगा। यहाँ पे देखिए एक त्रिभुज हमने बना दिया, ये रहा आपका ए बी सी, ठीक है ना। अब ये कह रहे हैं कि ये जो है ए है, ये एक्स है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कह रहे हैं बी और सी का बाइसेक्टर, इसका और इसका बाइसेक्टर करो, ये जाकर के कहाँ मिलता है, डी पे मिलता है, ठीक है ना, ये डी पॉइंट में मिलता है। तो कह रहे हैं ये जो कोण बनता है वो बनता है कितना, 108 का, ये बन गया 108 डिग्री का कोण। तो कह रहे हैं एक्स का मान बताओ। मैंने आप लोगों को एक फार्मूला बताया था कि त्रिभुज के दो कोणों के समद्विभाजक से बनने वाला कोण का फार्मूला होता है, अगर यहाँ पे थीटा कोण बनता है तो थीटा बराबर होता है 90 प्लस ए बाई टू, ये फार्मूला होता है। यहाँ पे जो कोण बना है ये ये एक्स बटा दो का 90 जोड़ने के बाद बराबर होता है, ये हमने आपको सिखा रखा है, ठीक है ना, कॉन्सेप्ट क्लास में, जिसको नहीं पता वो जाके सीख सकता है। तो यहाँ पे देखिए आपको ऑलरेडी थीटा की वैल्यू दे रखी है, तो यहाँ पे थीटा रख दीजिए। थीटा की वैल्यू कितना दे रखा है, 108 बराबर 90 प्लस ए की वैल्यू कितनी है, एक्स बटा दो। आपको यही पूछ रखा है, इसको आप सॉल्व कर लीजिए। तो जब आप 108 में से 90 माइनस कर दीजिए, कितना आ जाएगा बताइए, 100 में से 90 गया, 10 बचा, 8 पहले से था, 18 हो गया, तो 18 बराबर एक्स बटा दो हो गया। तो x कितना आ जाएगा बताओ, इधर मल्टीप्लाई होकर के 18 दूनी 36 आ जाएगा, तो x की वैल्यू 36 डिग्री आ जाएगी, जो कहाँ दे रखा है, पहले ही ऑप्शन पे दे रखा है, ए ऑप्शन पे। ये आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है ना। सबको समझ में आ गया। देखो किसी को अगर थोड़ा सा भी डाउट है ना, तो आपसे मैं यही सजेस्ट करूंगा कि प्लीज आधे आधे घंटे की वीडियो है प्रैक्टिस सेट वो कॉन्सेप्ट वाली, वो जाकर के देख लीजिए, प्लेलिस्ट बनी हुई है, 25 लेक्चर है उसमें, ठीक है ना। ये देखिए एक क्वेश्चन है, इसको मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है निम्नलिखित स्थितियों में से कौन सी स्थिति में चतुर्भुज ABCD की रचना संभव नहीं है, ठीक है ना। देखिए कोई भी चतुर्भुज अगर आप बनाना चाहते हो तो मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आप चाहते हैं ये रेक्टेंगल, तो आपको ये पता होना चाहिए कि x, y और ये z, ये मिलकर के एक त्रिभुज का निर्माण तो करेंगे ही करेंगे, ठीक है ना। तो जैसे अगर मैं यहाँ पे बनाऊं A B sorry C D, ठीक है ना, ये रहा। तो जब आप ना इस पे आओगे सी डी वाले ऑप्शन पे, ठीक है ना, तो ए बी की वैल्यू आपको दे रखा है 3, तो ए बी अगर हमने 3 ले लिया, सी डी की वैल्यू 5.5 दे रखा है, सी डी कहाँ है, ये सी डी ऊपर वाले 5.5 दे रखा है, डी ए की वैल्यू 6 दे रखा है, ये दे रखा है 6, बी सी की वैल्यू 4 दे रखा है, बी सी दे रखा है आपको 4, सॉरी बी डी की वैल्यू 9 दे रखा है, बी डी इसको मिलाइए जरा, यहाँ पे ये 9 दे रखा है, ठीक है ना। ए बी की वैल्यू 3 दे रखा है, हो गया, डी ए 6 हो गया, सारी चीजें हो गई। अब अगर देखो पहली बात तो ये देखिए ना, जब अगर ये तो त्रिभुज भी बनता है विकर्ण की हेल्प से, तो इसका मतलब है कि त्रिभुज के किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरे से बड़ी होती है। तो देखिए 6 में 3 जोड़ोगे तो 9, 9 जो है इस तीसरी से बड़ी होनी चाहिए, लेकिन यहाँ बराबर हो गया, 9 बराबर 9 हो गया, तो ये कभी त्रिभुज बना ही नहीं सकता। तो जब कभी त्रिभुज ही नहीं बनेगा तो वो चतुर्भुज भी नहीं बनेगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी है। बाकी सारे ऑप्शन आप चेक कर सकते हैं, ठीक है ना, सब में यही चेक करना है। चलो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आपका। अच्छा ये देखिए मैं पढ़ देता हूं, ये थोड़ा सा ब्लर सा दिख रहा है। कह रहा है निम्न में से कौन सी किसी समकोण त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयां नहीं हो सकती। तो देखिए आपको एक दे रखा है कितना, 10 24 26 48 55 73 12 35 47 11 60 61, ठीक है ना। तो देखो आप लोगों को मैंने ट्रिपलेट भी पढ़ाया है। राइट एंगल ट्रायंगल अगर आपको पता है कौन कौन बनाती है तो यह देखो बेस होता है, परपेंडिकुलर होता है, ये हाइपोटेनियस होता है, ठीक है ना। तो आप आप पाइथागोरस लगा के ये चेक कर सकते हैं, दो छोटी भुजाओं का वर्ग बड़ी वाली भुजा के वर्ग के बराबर होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये भी है, ये भी है और ये भी है, क्योंकि ये देखो ट्रिपलेट में भी याद किया जाता है। साठ एक सॉरी कितना है, ग्यारह साठ इकसठ, ये सब ना ट्रिपलेट भी होते हैं। तो एक ट्रिपलेट होता है बारह पैंतीस और सैंतीस का होता है, ये ट्रिपलेट होता है। तो ये भुजाएं होती हैं समकोण की। लेकिन जरा आप सी ऑप्शन को देखिए, सी ऑप्शन में बारह पैंतीस सैंतालीस दे रखा है, इसलिए ये नहीं है। आप इसको पाइथागोरस से भी सॉल्व करेंगे ना तो ये आपका सेटिस्फाई ही नहीं करेगा, ठीक है ना। तो जो है जो कह रहा है कि नहीं बन सकती, तो ये है सी ऑप्शन, यही नहीं बन सकती, ठीक है। तो ये याद रखना बारह पैंतीस सैंतीस ये होता है किसका, आपका इसका होता है, क्या कहते हैं, समकोण की भुजाएं होती है, सैंतालीस नहीं होता है। तो बाकी आप चाहे तो पाइथागोरस भी लगा सकते हैं, बारह का स्क्वायर प्लस पैंतीस का स्क्वायर बराबर सैंतालीस का स्क्वायर करोगे तो ये कभी बराबर नहीं आएगा, चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो कई बार ऐसे आसान क्वेश्चन भी आ जाते हैं पर टाइम टेकिंग होते हैं, उसका ध्यान रखना होता है। अच्छा ये आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, CTET इस फार्मूले पे तो जरूर पूछता है। एक यूलर्स फार्मूला होता है जिसमें किसी बहुफलक के फलकों और वर्टेक्स का जोड़ जो होता है एज के जोड़ से दो अधिक होता है, ये याद करना। इस क्वेश्चन में आपसे कह रहे हैं कि एक बहुफलक यानी कि पॉलीगन है के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, जहां एफ ई वी क्रमशः बहुफलक के फलकों, किनारों और शीर्षों की संख्या को प्रदर्शित करते हैं। तो मतलब यहाँ पे ये वैल्यू अगर मैं रखूं और इसको सेटिस्फाई कर जाए तो वही आंसर होगा, ठीक है ना। तो इसको जरा मैं डी को चेक करूंगा क्योंकि डी ही इसका आंसर है। कैसे है मैं बताता हूं। देखिए ई की वैल्यू सत्रह है, यहाँ पे मैंने सत्रह रखा प्लस दो मतलब उन्नीस आना चाहिए। तो एफ और वी को जोड़ो, देखो उन्नीस बन रहा है क्या, तो ग्यारह और आठ को जोड़ोगे तो कितना बनेगा, प्रदर्शित करते हैं ना, तो ग्यारह आठ उन्नीस होता है, ठीक है ना, ठीक है। तो ये उन्नीस आ गया, लेकिन यहाँ पे ई की वैल्यू इसने कितने दे रखी है, इससे हमसे पूछा क्या, एक सेकंड मुझे कंफ्यूजन हो रहा है। कथनों को सही नहीं है ये पूछ रहा है, कौन सा सही नहीं है, ठीक है ना। चलो इनको इस इस फार्मूले में जरा एक बार मैं सेटिस्फाई फिर से करवाता हूं, ठीक है ना। फार्मूला याद होना चाहिए आपको। तो देखिए जरा आप इसको F plus V, F plus V करो, कितना आएगा, ग्यारह और आठ, ग्यारह आठ कितना होता है, उन्नीस होता है, तो ये उन्नीस आ गया, ठीक है ना। सत्रह में दो जोड़ा उन्नीस आ गया, ये तो सही है, तो ये आंसर नहीं होगा। यही ना पूछा है कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है ना। अगर मैं सी वाले पे आ जाता हूं, सी वाले पे, तो देखिए सात में हमने दस जोड़ा तो ये सत्रह बन गया, ठीक है ना। और ई में हमने दो जोड़ा, चौदह दो सोलह हो रहा है, तो ये बराबर नहीं हो रहा, तो ये कट गया, यही गलत है। तो आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो सी होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका जो मिल गया सी हो गया। तो इसी तरीके से फार्मूले में आपको सेटिस्फाई करवा लेना है आपको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये फार्मूला लेकिन एकदम याद रखना है, F plus V equal to E plus two. मैंने एक तरीका भी बताया था याद करने के लिए, एफ प्लस वी दो भाई हैं, उनकी एक भाभी है जो अपने बच्चों के साथ लेकर, दो बच्चों के साथ राइट साइड में रहती है, तो ई प्लस टू राइट में चला जाता है। अच्छा, काफी लंबी वीडियो हो गई क्या? नहीं, अगला क्वेश्चन देखिए, एक बेलन से है, यानी कि सिलेंडर से, काफी अच्छा क्वेश्चन है, ये भी बहुत पूछे जाते हैं। कह रहे हैं किसी ठोस लंब वृत्ति बेलन के आधार की त्रिज्या आठ है सेंटीमीटर और इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है दो सौ बहत्तर पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, इस बेलन का आयतन बता दो, ठीक है ना। तो आर की वैल्यू आपको दे रखा है आठ, ठीक है ना। तो टोटल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच। तो ये याद रखना, सिलेंडर का टीएसए यानी कि टोटल सरफेस एरिया जो होता है टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच होता है। इसकी वैल्यू इसने ऑलरेडी दे रखा है दो सौ बहत्तर पाई, ठीक है ना। तो लेकिन यहाँ पे देखिए पाई से पाई को काट दीजिए, दो से इसको काटेंगे तो दो एक कम दो, दो तिहाई छः, दो छः बारह, ठीक है ना, एक सौ छत्तीस आ जाएगा। किसकी वैल्यू आ गई, आर, आर ब्रैकेट में आर प्लस एच की वैल्यू आ गई एक सौ छत्तीस, ठीक है ना। हमसे पूछा क्या है उसकी बात करते हैं, हमसे आयतन पूछा पाई आर स्क्वायर एच, इसकी वैल्यू पूछा है। तो इसको निकालने के लिए हमें किस किस चीज की जरूरत होगी, एक तो आर की जरूरत होगी, एक एच की जरूरत होगी, ठीक है ना, आर और एच की जरूरत होगी। तो आर तो पता है कि आठ है, एच नहीं पता है हमें, ठीक है ना। तो एच नहीं पता है तो एच पता करते हैं कितना है, ठीक है ना। वैसे इसका आंसर करना चाहो आप ना, एक और शॉर्ट मेथड से कर सकते हो। कैसे, चारों ऑप्शन को देख लो कौन आठ से भाग लग रहा है, वही आंसर हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पे आपको सॉल्व करवा देता हूँ क्योंकि आठ से भाग करना, चेक करना भी अपने आप में <laughs> काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड ही काम है। तो देखिए पाई, अच्छा यहाँ से एच निकालो पहले, तो यहाँ पे आर की वैल्यू सारी रखो, आर हो गया आठ ब्रैकेट के अंदर आठ प्लस एच बराबर एक सौ छत्तीस। तो आठ से एक सौ छत्तीस को काट दो, कितनी बार में जाएगा, आठ एक कम आठ, आठ एक कम आठ, पाँच तेरह, आठ सत्ते छप्पन, सत्रह बार जाएगा। तो यहाँ आठ प्लस एक्स एच बराबर सत्रह हो गया, तो एच कितना आ जाएगा, सत्रह में से आठ गया तो नौ आठ सत्रह होता है, तो एच आपका निकल के आ गया नाइन, ठीक है ना। अब जब एच आ गया नाइन तो यहाँ पे सारी वैल्यू रख दीजिए, तो पाई गुणा आठ अट्ठे चौंसठ गुणा नौ, ठीक है ना, नौ चौक छत्तीस, लास्ट में छः दिखना चाहिए, लास्ट में छः किसके है, कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है ना।
एक सेकेंड, देखिए ये देखिए मैं आप लोगों के लिए बहुत जल्द ना बड़ा पैनल की व्यवस्था कर रहा हूँ, स्टूडियो लगवा करके बड़ा बोर्ड, डिजिटल बोर्ड। हम मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आगे आने वाले जो एग्जाम्स होंगे उसमें आप लोगों को डिजिटल बोर्ड पे पढ़ाऊँ, ताकि मैं खड़ा रहूँगा ना तो आपको और अच्छे से सारी चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है ना। तो आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करते रहा करिए, ताकि मोटिवेशन बना रहे मेरा, मैं आप लोगों के लिए कुछ कर पाऊँ, ठीक है ना। ये आ गया, तो देखिए यहाँ लास्ट में छः दिख गया तो आपका आंसर तो मिल गया। अब बाकी आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, नौ चौक छत्तीस के छः कैरी तीन, नौ छः चौवन और तीन सत्तावन, ठीक है ना, तो फिफ्टी सेवन। तो देखिए पाँच सौ छिहत्तर पाई यहाँ पे दे रखा है डी ऑप्शन में, ठीक है। तो ऐसे ही आप थोड़ा थोड़ा टाइम बचा भी सकते हो, लास्ट डिजिट कहीं देखना पड़ जाए, कहीं कैलकुलेशन सॉर्ट करना पड़ जाए, तो आप ये सारे काम कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, ठीक है ना, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है किसी क्यूबॉइड के आसन्न फलकों के क्षेत्रफल एक सौ बानवे सेंटीमीटर, एक सौ चौवालीस, एक सौ आठ है, इस घनाभ यानी कि क्यूबॉइड का दो तिहाई आयतन बता दो। तो सबसे पहले देखो क्यूबॉइड कैसा होता है, ये एक क्यूबॉइड होता है, ये रहा, इस तरह से इसको मिला दिया जाता है तो ये आपका एक क्यूबॉइड बन जाता है। इसने आसन्न फलक, इसका मतलब एक ये वाला एरिया दे रखा है, एक पीछे वाला एरिया दे रखा है ये वाला, और एक ये वाला, तीनों एरिया दे रखा है, ठीक है ना। ये एल बी एच हो गया। तो इसका मतलब एक क्षेत्रफल कितना होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई होता है, तो इसका मतलब एल इंटू बी एक सौ चौवालीस हो गया। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ कितना, एल बी आपका किस, किसी को भी ले लो, एक सौ बानवे ले लेते हैं, एल इंटू बी एक सौ बानवे हो गया, बी इंटू एच आपका हो गया एक सौ चौवालीस, एच इंटू एल आपका हो गया एक सौ आठ, ठीक है ना, ये हो गया। लेकिन आपसे हमसे ये नहीं पूछा, उसने पूछा है क्यूब का आयतन कितना होगा, वॉल्यूम। तो किसको किसको याद है फार्मूला बताओ, क्यूब का वॉल्यूम होता है एल बी एच होता है, तो आपको एल बी एच कैलकुलेट करना है। लेकिन आपके पास ये तीन चीजें हैं, तो इन तीन चीजों से आप एल बी एच में कैसे घुसोगे ये बताओ। तो आप कहोगे कि सर अगर मैं इन तीनों इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दूं तो एल बी एच दिख जाएगा मुझे, तो लेकिन यहाँ पे आपका जब मल्टीप्लाई करोगे तो L square B square H square आएगा, तो L square B square H square is equal to आ जाएगा एक सौ बानवे गुणा एक सौ चौवालीस गुणा एक सौ आठ, ठीक है ना। अभी इन सबको मल्टीप्लाई मत करना है, इसको ऐसे ही रखो, ठीक है ना, मैं बताऊंगा कब करना है, ठीक है। लेकिन हमको चाहिए क्या, एल बी एच चाहिए, हमें तो मिल गया L square B square H square. तो आप कहोगे कि सर एल बी एच निकालना है तो राइट साइड स्क्वायर रूट लगा दो, किसके साथ, एक सौ बानवे के साथ, एक सौ चौवालीस के साथ इंटू एक सौ आठ के साथ, ठीक है ना, एक सौ आठ के साथ। यहाँ पे हमने रूट लगा दिया। जब हमने रूट लगा दिया तो इसका स्क्वायर रूट निकालिए कितना आएगा, देखिए एक सौ चौवालीस का तो डायरेक्ट बाहर बारह आ जाएगा, अंदर एक सौ बानवे है तो ठीक है ना, और यहाँ पे एक सौ आठ है तो नौ दो ग्यारह एक बारह, ये देखिए तीन से डिविजिबल है तो इसके अंदर तीन मिलेगा, तीन गुणा कितने बार जाएगा, तीन छः का अठारह, ठीक है, और तीन छः का अठारह हो गया, एक उन्नीस बारह, तीन चौके बारह, इतना बन गया, इंटू बारह नवा एक सौ आठ, बारह गुणे नौ हो जाएगा, ठीक है ना, बारह नवा एक सौ आठ ही तो होता है। <laughs> ठीक है, इतना आ गया। अब जरा यहाँ देखिए बारह बाहर पहले से है, अब चौंसठ में से बाहर निकालोगे तो आठ बाहर आ जाएगा, तो यहाँ लिखता हूं मैं बारह गुणा आठ मिल गया इंटू और कितना बचेगा आपका, एक तीन बचा हुआ है और ये बारह बचा हुआ है, बारह और तीन गुणा करोगे तो छत्तीस, छत्तीस किसका क्यूब रूट होता, स्क्वायर रूट होता है छः का, नौ किसका होता है तीन का। तो ये चीजें आपको मिल गई। आपके पास एल बी एच इतना आ गया, मतलब वॉल्यूम निकल करके आ गया बारह गुणे आठ गुणे छह गुणे तीन। लेकिन अभी भी आपको इसको मल्टीप्लाई नहीं करना है, क्यों? क्योंकि उसने आयतन का दो तिहाई आपसे पूछ रखा है, तो यही डायरेक्ट दो तिहाई इसका निकाल देते हैं, ठीक है ना। पेज इसका बढ़ता भी तो है ये, रुकिए मैं थोड़ा साइड स्क्रॉल करूं, हाँ इसका यहाँ डायरेक्ट ही आप दो तिहाई भी कर दीजिए, दो बटा तीन, ये इसको काट दीजिए, अब आपका आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दो छह बारह, ठीक है ना। अब देखो अगर आप चाहते हो कि मैं सारा कैलकुलेशन नहीं करना चाहता हूं तो आप ना केवल लास्ट डिजिट को कैलकुलेट करो, दो छह बारह का दो, फिर दो अठे सोलह का छः, छः दूनी बारह का दो, लास्ट में दो आएगा आंसर, तो बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो लास्ट में दो देखिए केवल एक ही ऑप्शन में है, तो आप ऐसे भी आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको क्लास काफ़ी अच्छी लगी होगी। चेक करते हैं और भी एक क्वेश्चन होगा शायद, ठीक है, इसको भी करवा देते हैं आपको। अच्छा ये रहा आज का आपका लास्ट क्वेश्चन। मैं चाहता हूं कि इसको आप लोग होमवर्क में कर लो। एलसीएम एचसीएफ का क्वेश्चन है, लेकिन ये थोड़ा सा अलग टाइप का है, तो इसलिए मैं करवा देता हूं, रुक जाओ। देखिए बारह सात सौ सड़सठ दो हजार सात सौ तिहत्तर का एलसीएम उसके एचसीएफ का के गुना है, ठीक है ना। तो के गुना है तो आपको के की वैल्यू ही फाइंड करनी है। तो देखो सात सौ छिहत्तर और दो हजार सात सौ तिहत्तर, इसका आप क्या करोगे, फैक्टर करोगे। इसके जो फैक्टर आएंगे मैं बता देता हूँ, तेरह और फिफ्टी नाइन आएगा। इसका जो फैक्टर आएगा फोर्टी सेवन और कितना आएगा, फिफ्टी नाइन आएगा। तो एचसीएफ देखो, देखो मैं पूरा सॉल्व नहीं करा रहा हूँ, आपको खुद करना है, ये होमवर्क देने वाला था लेकिन मैं हिंट दे देता हूँ। तो देखिए उनसठ इसमें भी है, उनसठ इसमें भी है, तो इसका जो एचसीएफ निकल के आया, एचसीएफ आपके सामने आया फिफ्टी नाइन एचसीएफ आ गया, ठीक है ना। और एलसीएम जो निकालोगे, एलसीएम कितना आ जाएगा, तो एलसीएम आपका आ जाएगा, वो आ जाएगा तेरह गुणा उनसठ गुणा फोर्टी सेवन, ये आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखो ऐसे फैक्टर कैसे किया जाता है, जैसे सात सौ सड़सठ है, इसका आपको फैक्टर करना है, तो देखिए पहले चेक करो तीन से कट रहा है क्या, सात दूनी चौदह छः बीस, तीन से नहीं कट रहा है। फिर चेक किया जाता है सात से करो, सात से भी नहीं हो रहा, फिर तेरह से करो, तेरह से फैक्टर बन रहा था। ऐसे चेक किया करो। जैसे सत्ताईस तिहत्तर का करना है तो पहले सात से किया नहीं हुआ, तेरह से किया नहीं हुआ, फिर और बढ़ाते जाओ, इक्कीस से कर लो, सैंतीस से कर लो, सैंतालीस से कर लो, उनसठ से कर लो, जितने भी प्राइम नंबर है उनसे ही चेक करोगे तो जल्दी आंसर पे पहुंचोगे, ठीक है। तो ये आ गया। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो इसको काटोगे तो देखिए क्या कह रहा है, एचसीएफ का के टाइम मतलब उनसठ का के टाइम बराबर है तेरह गुणा उनसठ गुणा फोर्टी सेवन, ठीक है ना। तो इसको आप काट दीजिए, उनसठ से उनसठ कट गया। अब आपके बचा कितना, के की वैल्यू आ जाएगी तेरह गुणा सैंतालीस। फिर कहूँगा पूरा मत सॉल्व करो, यूनिट यूनिट डिजिट देख लो, सात तिया इक्कीस, लास्ट में एक दिखेगा आंसर के, आंसर के लास्ट में एक एक ही जगह दिख रहा है, सी ऑप्शन में ये आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को मैंने बहुत शॉर्ट वे में किया है, मेरा मकसद ये था कि ये आपको होमवर्क दूंगा, लेकिन मुझे इसमें थोड़ा सा डाउट लग रहा था कि ये आप फैक्टर कर पाएंगे कि नहीं, इसलिए मैंने बता दिया। इसके जो फैक्टर आने वाले हैं तेरह उनसठ सैंतालीस आने वाले हैं, तो उस बेसिस पे आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था, ठीक है ना। तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है, प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कर दिया करो कि हाँ सर चीज़ें सही लग रही हैं। थोड़ा सा भी कुछ नहीं समझ में आता तो रेड हार्ट ही टाइप कर दिया करो प्लीज़, ठीक है ना, तो ताकि मैं आप लोगों के लिए अच्छी क्लासेज लाऊं। तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, ठीक है। Bye bye, take care, thank you so much, जय हिंद।